Everyone, welcome back to a new video. तो आज के इस वीडियो में हम मेरी ट्रेडिंग जर्नी के बारे में बात करेंगे और कब मैंने स्टार्टिंग की और मुझे अभी कितना profit और कितने लॉस में हूँ मैं। तो मैंने जो स्टार्टिंग की थी वो कोविड क्रैश में की थी। जब मार्केट क्रैश हुआ था तब थोड़ा न्यूज़ से इन्फ्लुएंस होके investing को लेके मैंने ट्रेडिंग स्टार्ट की थी। लेकिन क्या हुआ, जब मार्केट में अपन नए नए रहते हैं तो डेली जो profit लॉस होता है उसको अपन देख के देख के इसमें थोड़ा सा ज़्यादा ट्रेड करने की कोशिश करते हैं या ज़्यादा पैसा कमाने के बारे में सोचते हैं तो उससे अपने को बड़े बड़े लॉसेस भी होते हैं। तो यहाँ पे अपन देखते हैं, तो सबसे पहले अपन इक्विटी का देखते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले अपन इक्विटी का देखेंगे। जब मैंने कोविड में स्टार्ट किया था, हाँ लगभग मैंने अप्रैल के समथिंग स्टार्ट किया था, तो अप्रैल से अभी तक का कुछ profit लॉस देखेंगे अपन। तो लगभग साढ़े चार लाख के समथिंग का मुझे इक्विटी में लॉस हुआ। तो ये सबसे बड़ा लॉस था मेरा। उसके बाद फिर मैंने फ्यूचर एंड ऑप्शन में ट्रेडिंग स्टार्ट की। तो मैं जो कंटिन्यू जो ट्रेडिंग कर रहा हूँ इस साल से कर रहा हूँ, बाकी मैं बहुत कम ट्रेड लेता था, महीने में एक दो ट्रेड लेता था। तो फ्यूचर एंड ऑप्शन के अपन देखते हैं इस ईयर के। तो एक जनवरी से अपन दिसंबर तक अभी तक का profit loss future and option का देखते हैं। तो यहाँ पे जो है मैं नेट फाइव लाख के लॉस में हूँ और इक्विटी में कितना फोर लाख का, तो अराउंड नाइन लाख का मुझे लॉस है, जिसमें से जो मेरे चार्जेस है सबसे ज़्यादा मेरे चार्जेस मैंने एफ एंड ओ में, और वो भी ओवर ट्रेडिंग की वजह से। तो मार्केट जो है, मैं जब मैं जब आया था मार्केट में, मैं इन्वेस्ट करने के लिए आया था, लेकिन मार्केट ने मुझे सबसे पहले गैम्बलर बनाया और फिर गैम्बलर से ट्रेडर बना दिया। तो यहाँ पे जो इक्विटी का जो था, मैंने इक्विटी मैंने बंद कर दिया था, एक साल ही ट्रेड किया उसको, और हाँ लगभग दो साल तक, डेढ़ दो साल के समथिंग मैंने इक्विटी ट्रेड किया। उसके बाद मैं थोड़े बहुत फ्यूचर एंड ऑप्शन करता था, लेकिन मैंने इस साल पूरा फ्यूचर एंड ऑप्शन ट्रेड किया। तो अभी तक मैं इसमें फाइव लाख के लॉसेस में हूँ। और यहाँ पे जो है फाइव लाख से ज़्यादा मेरी ब्रोकरेज है, जो टोटल चार्जेस वगैरह ये कटे, तो ये जो है सब ओवर ट्रेडिंग की वजह से हुआ। और यहाँ पे जो मेरे लास्ट इस साल के जो लास्ट मंथ थे वो अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, तीन महीने तीन महीने, दिसंबर अभी पूरा नहीं हुआ है, बट जो ये तीन महीने हैं इन्हों इन, इन्होंने मेरा काफ़ी कुछ लॉस कवर किया है।
और यहाँ पे आपको बड़े लॉसेस भी नहीं दिख रहे होंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले अपन सबसे बड़ा लॉस देखते हैं, वो हुआ था मार्च में अराउंड one lakh seventy eight thousand का, और ये हुआ था दस मार्च के समथिंग। और जो नेक्स्ट बड़ा लॉस हुआ था वो सत्रह मार्च को हुआ था एक लाख पचपन हज़ार के समथिंग। तो दो बड़े लॉस इसमें थे, तो तीन लाख के समथिंग का लॉस इस मार्च मंथ में हुआ। उसके बाद अप्रैल मंथ में दो लाख के समथिंग का कुछ लॉस इसमें हुआ, तो तीन और दो पाँच लाख के समथिंग का लॉस दो मंथ में हो गया। और फिर वापस बड़ा लॉस हुआ मुझे मई में one lakh sixty five thousand के समथिंग का, और सेवेंटी फाइव थाउजेंड के समथिंग का ये, तो अराउंड सवा दो लाख के समथिंग का मई में लॉस हुआ। तो ये जो बड़े बड़े लॉसेस हैं एक लाख का इसमें हुआ। और जुलाई में भी सेवेंटी वन थाउजेंड का बिग लॉस हुआ। तो यहाँ जुलाई तक ही मुझे बड़े बड़े लॉस हुए। उसके बाद जो है लॉस थोड़े से छोटे होने स्टार्ट हुए, क्योंकि उसके पीछे का जो रीज़न है वो ये है कि मैं यहाँ ऑप्शन सेलिंग ज़्यादा करने लगा और ऑप्शन बाइंग पे मैंने कम फोकस किया। पहले मैं यहाँ ऑप्शन बाइंग करके मैंने ये लॉस किया है, और यहाँ पे जो कैपिटल थी मेरी वो लगभग ट्वेंटी लाख के समथिंग थी। और यहाँ पे जब मैंने ऑप्शन सेलिंग स्टार्ट की तो उसमें मैंने कैपिटल को भी हाफ कर दिया और मेरा जो रिस्क होता था उसको भी मैंने कम कर दिया। तो यहाँ पे लगभग जुलाई अगस्त के समथिंग से मुझे आ, बड़े लॉस होना बंद हो गए, क्योंकि ओवरऑल देखा जाए तो मैं पैसा तो बनाता था, लेकिन मेरा जो है एक ही दिन में लॉस हो जाता था, बड़ा लॉस। तो उस वजह से मैं प्रॉफिटेबल नहीं रह, रह रहा था। तो मैंने उस चीज़ को सुधारने की कोशिश की। तो मैंने सबसे पहले जो मैं ज़्यादा बड़े अमाउंट से ट्रेड करता था उससे साइकोलॉजी बिगड़ती थी, तो मैंने सबसे पहले अपना अमाउंट कम किया, फिर मैंने ट्रेड करना स्टार्ट किया। तो फिर उसका मेरे को बेनिफिट मिला ये कि मेरे जो बड़े लॉसेस होते थे वो कम हो गए। तो उस वजह से थोड़ा सा मेरा profit बढ़ने लगा और कॉन्फिडेंस भी बूस्ट होने लगा। तो फिर धीरे धीरे मैंने ऑप्शन सेलिंग करके थोड़ा बहुत लॉस कवर करने की कोशिश की। तो यहाँ अक्टूबर तक अक्टूबर तक देखते हैं अपन कितना लॉस था मुझे। हाँ सॉरी, सितंबर तक, सितंबर तक मुझे लगभग हाँ सात लाख के समथिंग का लॉस था। और लगभग इसमें से मैंने अभी दो तीन महीने में ही दो लाख के समथिंग का कवर किया है, ढाई लाख के समथिंग।
हाँ अपन यहाँ दिसंबर तक देखते हैं। हाँ तो यहाँ पे जो है अभी मैंने ढाई लाख के समथिंग कुछ कवर किए। यहाँ पे भी ब्रोकरेज चार्जेस सबसे ज़्यादा है, लेकिन तो भी थोड़ा सा जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो थोड़ी सी बड़ी है। और यहाँ पे मैंने बिल्कुल ऑप्शन बाइंग एक भी दिन ऑप्शन बाइंग करके ट्रेड नहीं लिया है। और सितंबर में भी मेरा जो बड़ा लॉस है वो देखते हैं अपन, फोर्टी एट थाउजेंड का एक बड़ा लॉस है और ये ट्वेंटी और ये ट्वेंटी के लगभग, तो एटी थाउजेंड के समथिंग, नाइन्टी थाउजेंड के समथिंग सितंबर का लॉस है। और बाकी इस अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर, नवंबर में मेरी 99% एक्यूरेसी रही। यहाँ पे मुझे पूरे मंथ में एक दिन लॉस हुआ। और दिसंबर में भी ठीक ठाक मैंने बड़ा लॉस नहीं लिया, एक ही ये अठारह हज़ार के समथिंग का लॉस था जो भी नेक्स्ट दिन कवर हो गया ऑलरेडी। तो कहने का मतलब ये है कि मार्केट जो है डेली अपन ग्रीन में नहीं क्लोज़ कर सकते हैं और डेली पैसा नहीं कमा सकते। बट जो प्रॉफिटेबल होने की मुझे एक चीज़ जो लगी वो ये है कि अपना जो रिस्क मैनेजमेंट है उस पर फोकस करो। आप कितना पैसा आज कमाओगे ये अपने हाथ में नहीं है, आप कितना लूज़ करना चाहते हो या लूज़ कर सकते हो ये ज़रूर अपने हाथ में है। तो रिस्क मैनेजमेंट को मैं ट्रेडिंग का बेस मानता हूँ। तो अपने को सबसे ज़्यादा फोकस करना है रिस्क मैनेजमेंट पे, ताकि अपन एटलीस्ट कमाए नहीं तो लूज़ तो नहीं करें। कमाना एक अलग बात है, लेकिन अगर अपन पैसे लगा रहे हैं तो अपनी साइकोलॉजी बिगड़ेगी, और अगर पैसे लगा दिए तो वो कहीं ना कहीं से कमा भी लेंगे, लेकिन एक बार अगर कॉन्फिडेंस चला गया तो उसको बिल्डअप करने में काफ़ी टाइम लग जाता है। तो अभी मैं profit में नहीं हूँ और आई होप पूरे अगले साल में मैं profit करूँगा, बट अभी मैं profit में नहीं हूँ। और पूरा मैंने बता दिया इस साल का profit लॉस, तो अभी मुझे पाँच लाख का लगभग एफ एंड ओ में लॉस है और चार लाख के समथिंग मुझे इक्विटी में लॉस है। तो आई होप ये जल्दी से कवर हो जाए। और बस अभी के लिए इतना ही वीडियो में। अच्छा लगा हो तो।